नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है हरीस और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रोनिस वर्मा तो दोस्तो आज हम एक पतंग के अंदर एलेडी लाइट लगाएंगे और एलेडी लाइट लगाने के बाद जो है आप जब इसको फिर रात को उड़ाओगे तो यह बहुत अच्छी तो यहां पर हमने क्या करा है यहां पर मल्टी कलर की दो एलेडी लिये और यहां पर यहां पर यहां सा याद रखें कि जब भी कभी आप पतक के अंदर कोई यहां पर वायरिंग करें तो वायर वहां पर बहुत हलकी होनी चाहिए और दोनों जो वेट है वो बराबर होना च और यह wire दोनों जो यह चारो wire जो हम नीचे इस साइड में लियाएंगे और यहाँ पर जो है वेटरी का जो वेट है वो तो हलका सा ज़यादा रहता है लेकिन हम ने बैटरी फिर भी एक चोटव सा बैटरी लिया है देखे यह वाला यहाँ पर यह हमारा Bluetooth speaker आता है छोटे वाला जो हमारा headphone आता है छोटे से जैसे हमारे airport बगर आते हैं तो उसका battery निकाला हुआ है और यह एक अनुप सुच लगा दिया है मैंने यहाँ पर और इसको हम यहाँ नीचे side में इस तरीके से चिपका देंगे इस तरीके से और यहाँ पर यह connection कर देंगे तो यहाँ पर तो आपको पताईए कि LED के अंदर negative positive होता है यहाँ बैटरी के अंदर भी negative positive होता है तो मैं इसके connection करता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ तो देखें दोस्तो हमने LED light इसमें complete कर दिये देखिए यहाँ पर देखिए यह बलब लग गए हमारे जो हमारी LED RGB और यहाँ पर देखिए connection होके सीधा यहाँ पर आ गए देखिए positive वाला जो है वो हमने सुच पर लगा दिया negative वाले दोनों LED के battery के negative पर अब इसको मैं जन दबाता हूं तो यह देखें दोनों LED हमारी glow हो गई अब जब हम इसको रात में उड़ाएंगे तो यह बहुत अच्छी लगेगी पतंग और बहुत बढ़िया लगेगी तो दोस्तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना सेर करना सस्क्राइब करना और बेल का आइकन को जरूर दबाना मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा और दोस्तो अब मैं इसको आपको एक बार नाइट में भी चला के दिखाता हूं यह किस तरीके से दिखाई देगी दोस्तो रात में यह पतंग कुछ इस तरीके से झाल